सबी सुनने वालों को नमस्कार, आप सुन रहे हैं जैम इश्रा को, और आज में एक ऐसे टॉपिक पर पोईम बोलने चारी हूँ, जो आपकी जिन्दगी से तालुक रखता है, आप इस चीज से गुजरे हो, पर आप बोलते नहीं हो, जानते हो, सोसाइटी में चल के रहे, ल एकना आप नहीं बोल पाते हैं, हो सकता है आपकी सोच को, आपकी समझ को मैंने आवाज दिए, सुनना जरूर, और यह टॉपिक है एड्जुकेशन सिस्टम, हमारा एड्जुकेशन सिस्टम कैसा है, शुरू करते हैं, हमारी शिक्षा पर नाली, हमारी शिक्षा पर नाली इतना कच्रा कि कहीं गटर तो कहीं बन गई है नाली, किताबों की दही से दिमाग की लस्सी बनाएंगे, बाबा आदम की पढ़ाई को आज भी जिपकाएंगे, समझो, शिक्षा एक पेड़ है, समझो, शिक्षा एक पेड़ है, पक्षी हो तब तो बैठोगे, कुता, बिल शेर मचली मुकाबले के नाम पर उसी पेड़ पर चढ़ाएंगे, स्कूल, कॉलेज, कोचिंग, सब बन गया धंदा है, उम्मीदों के बोच तले बचपन है, माबाप का प्यार भी अंधा है, एक कागस के जोर पर भविश्य का आकलन किया जाएगा, परसेंटेज बेटा कि अतनी है, पूछ पूछ के खून पिया जाएगा, यह जो इतनी विरोजगारी है, कारण बस इतना है, हमारी शिक्षा को बिमारी है, सरकारी नोकरी फिर है, निकली फिर भी तैयारी चारी है, दोसो न्युक्तियों के लिए, लाखों में फारम आएगा, बेटा सोचो तो, त लेड़ साल से नोकरी पर लगवाईए, पढ़ाते वो हैं, जिसकी जरूरत नहीं, जो जरूरी है, अलग से कोर्स बनाया है, ऐसे ही ठगी कर करके, पैसे का पेड़ों गाया है, यह नहीं कहते कि गलत है सब, तो बताओ, शिक्षा का व्यपाद सही है कब, हर किसी की शमता अ अलग, सोज अलग, व्यवहार अलग, उसे पहचान के मार्ग दर्शन करो, बिना मतलग एक अद्भुत सोच को मार कर, स्वार्थ का कटोरा लेकर, यूनाधन अर्जन करो, यूनाधन अर्जन करो,